Hello doston, स्वागत है आप सभी का। China से निकली एक वीडियो ने पूरा pakistani सोशल मीडिया को अपने लपेटे में ले लिया है। इनफैक्ट उस वीडियो में जो खबर है उसे देख pakistani media shocked है, क्योंकि उस वीडियो में देखा जा सकता है कि China ने चीन में रह रहे मस्जिदों के मुल्ले मौलवियों को पकड़ पकड़ के ज़बरदस्ती सड़कों पे nachwaya है। और क्योंकि आप जानते हैं कि इस्लाम धर्म में नाचना या गाना एक गुनाह माना जाता है और ख़ास तौर से maulviyon के लिए तो यह किसी पाप से कम नहीं है, जिस पर आप pakistani media के कुछ रिएक्शंस देख सकते हैं।
एक बड़ी खबर ये है कि
शिनजियांग के अंदर वहाँ पर स्टेट की तरफ से फोर्स किया गया था इमाम मस्जिद को कि वो स्ट्रीट्स में जाकर डांस करें।
हालांकि आपको यह बता दूं कि यह वीडियो एक पुरानी खबर की है, लेकिन यह वीडियो फिर से पाकिस्तान में इसलिए वायरल हुआ क्योंकि अभी इसी हफ्ते इनफैक्ट कुछ दिन पहले ही China के अंदर अरबिक स्टाइल में बने एक अंतिम लास्ट मस्जिद को भी ढा दिया गया है, जिसकी खबर इस समय अभी pakistani media में भरा पड़ा है कि China ने अपने यहाँ बचे अंतिम लास्ट अरबिक स्टाइल में बने मस्जिद को भी ढा दिया गया है, जिसका मतलब यह है कि मुसलमान धर्म की जो इबादतगाह यानी पूजा स्थल जिसे कि वो मस्जिद कहते हैं, एक खास अरबिक स्टाइल में बनी होती है, जिसके अंदर गुंबद और मीनारें बनी होती हैं, जिसे देखते ही पता चल जाता है कि ये एक मस्जिद है। लेकिन China ने एक खास मंसूबे के तहत फोर्सफुली China के अंदर सभी मस्जिदों के गुंबद और मीनारों को तोड़वा करके चाइनीज स्टाइल में बनवा दिया है। और इनका उद्देश्य यही है कि China में रह रहे China के मुसलमानों को चाइनीज स्टाइल में ढालना, उनको दुनिया के अन्य ख़ास तौर पे जो pakistani सोच के हैं उनसे अलग रखना और China के इन मुसलमानों को धर्म से पहले China और चाइनीज़ सरकार को मानना, जिसके लिए China ने बाकायदा आज से कुछ साल पहले ही एक प्लान तैयार किया था, जिसके तहत फोर्सफुल तरीके से China के अंदर उन प्लानों पे अमल करना शुरू किया गया, जिसमें आपने सुना होगा कि China के अंदर मुसलमानों को जो एक खास तरह की जाली वाली टोपी होती है और दाढ़ी होती है, उसको रखने पे पाबंदी लगा दी गई। साथ ही साथ जो कट्टर मुस्लिम थे उनको डिटेंशन सेंटर में रखा गया और उनके नए जन्मे बच्चों को कुरान से दूर रखा गया। इसके अलावा China के अंदर मस्जिदों से फरमान जारी करने पर भी पाबंदी लगा दी गई और मस्जिद के उन maulviyon को तो ज़बरदस्ती उनसे सड़कों पर भी डांस करवाया गया। और इन सब का मकसद यही था कि China के अंदर रह रहे मुसलमानों को जो उनकी कट्टरता है उससे दूर रखें और उनको धर्म के बजाय China से प्यार करना सिखाएं, जिसका कि आप एक न्यूज़ भी देख सकते हैं जो कि पाकिस्तान के ट्रिब्यून में छपा था, suppressing religious freedoms, Chinese imam forced to dance in Xinjiang region. जिसके बाद आप उस वीडियो के एक क्लिप्स को देख सकते हैं जिसमें China के मुस्लिमों को, maulviyon को सड़कों पे ही डांस करवाया जा रहा है। उसके साथ नीचे आगे बढ़ने पे देखते हैं कि जिसमें लिखा है the imams were also forced to tell children that prayer was harmful for the soul, यानी जो इमाम थे उन पर ज़बरदस्ती यह किया गया कि वो अपने बच्चों को बताएं जो प्रेयर करते हैं उनकी सेहत के लिए नुकसानदायक है।
उसके बाद एक जो लाइन ये देख सकते हैं, the Muslims imams were further forced to brandish the slogan that our income comes from the CKP यानी Chinese Communist Party, not from Allah. जिसका मतलब यह है कि उन इमामों को एक नारा बोलने पे फोर्स किया गया कि जो उनकी इनकम है, वो सैलरी मिलती है, पैसे मिलते हैं, वो चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी से मिलती है, न कि अल्लाह से मिलती है। आगे देख सकते हैं लिखा हुआ है, the slogans included statements glorifying the state over religion such as peace of the country gives peace to the soul. यानी उनको फर्दर यह बोलने पे मजबूर किया गया कि देश बड़ा है, धर्म नहीं, और देश में शांति रहेगी तो ही उनको शांति मिलेगी। नेक्स्ट आप देख सकते हैं, speeches were also given which directed youth to stay away from mosque and that prayer was harmful for their health. They were instead encouraged to dance. जिसका मतलब यह है कि China के उन जवान मुसलमानों को जो यंग थे उनको मस्जिदों से दूर रहने के लिए कहा गया और उनको जो नमाज़ पढ़ते हैं यह बताया गया कि वो उनके हेल्थ के लिए हानिकारक है, इसलिए वो नमाज़ की जगह डांस करें। तो दोस्तों देख सकते हैं कि China की तरफ से ऐसी खबर आने के बावजूद पाकिस्तान का सोशल मीडिया तो भरा पड़ा है, लेकिन जो पाकिस्तान का न्यूज़पेपर है, पाकिस्तान का जो मेन मीडिया है, पाकिस्तान का जो गवर्नमेंट है, उसमें खामोशी छाई है। तो इस पर आपका क्या कहना है, आप नीचे comment करके बता सकते हैं। Thank you.